हेलो गाइस, इस वीडियो में आप लोग समझेंगे कि Fischer projection जो होता है वो होता क्या है, उसको कैसे समझा जाता है। तो आइए देखते हैं। देखिए, Fischer projection में दो तरह की लाइंस का यूज होता है, horizontal lines and vertical line. जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, अगर आपको किसी भी मॉलिक्यूल को ऐसे दिखाया गया है जहां पे सिर्फ हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल लाइंस का ही यूज किया गया है, तो समझ जाया कीजिए कि यहाँ पे Fischer projection गिवन है। जैसे यहाँ पे ए, बी, सी और डी इनको रिप्रेजेंट किया गया है with the help of horizontal and vertical line. Horizontal line यहाँ पे बी डी है और वर्टिकल लाइन यहाँ पे ए सी है, तो आप समझ जाइए कि Fischer projection गिवन है, क्योंकि ऐसा तो हो नहीं सकता कि ए, बी, सी और डी एग्जैक्टली सेम प्लेन में लाई कर रहे हैं। अगर ये सभी सेम प्लेन में लाई करते तो यहाँ बॉन्ड एंगल जो होता that should have been 90 degree, पर sp3 hybridisation होने के बाद 90 डिग्री बॉन्ड एंगल पॉसिबल नहीं है। यानी रियल में ए बी सी डी का जो प्लेन है वो शायद कुछ और है। तो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन का मतलब ये नहीं है that all of these atoms are lying on the same plane, they might be on the different planes. तो थ्री डी में exactly what does it mean ये मैं आपको बताने वाला हूँ। उससे पहले एक बात मैं आपको और बता देता हूँ, जो ये लाइंस होती हैं इनका जो इंटरसेक्शन पॉइंट होता है ये होता है कार्बन एटम। जनरली ये सेंटर कायरल होता है, तो ये ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म में आप लोग पढ़ेंगे। तो in the Fischer projection what you do, what you use is horizontal line and vertical line. आइए अब देखते हैं इसका मतलब क्या है थ्री डायमेंशन में। अब देखिए, आपको इसमें ये ध्यान रखना है कि जो भी ग्रुप्स हॉरिजॉन्टल लाइन पे लाई कर रहे हैं, जैसे बी और D are lying on the horizontal line, इसका मतलब they are above the plane. यानी जिस स्क्रीन को आप देख रहे हैं, ये जो बी एटम है स्क्रीन से बाहर निकला हुआ है और इस कार्बन से जुड़ा हुआ है। ये कार्बन एटम स्क्रीन पे है और ये बी स्क्रीन से बाहर है, तो वो लाइन जो इस कार्बन और बी को जोड़ रही है वो स्क्रीन से बाहर निकली हुई है। यानी ये जो कार्बन और बी का बॉन्ड है ये वेज में है। सिमिलरली सी डी जो है ये भी अबव the plane होगा, डी जो है ये स्क्रीन पे ना होके स्क्रीन के जस्ट बाहर निकला हुआ होगा, और ये जो कार्बन स्क्रीन पे है उससे जुड़ी हुई लाइन ये ऐसी होगी। यानी यहाँ पे हम एज्यूम कर सकते हैं हॉरिजॉन्टल लाइन में कि this is C B, जिसमें B is out of the plane और जो डी है ये भी आउट ऑफ the plane है, यानी दोनों के दोनों वेज में लाई कर रहे हैं। और ये जो ग्रुप्स वर्टिकल लाइन पे लाई करते हैं they are actually below the plane, ये प्लेन से पीछे की तरफ यानी स्क्रीन के पीछे की तरफ लाई करेंगे। तो ये जो सी है, ये सी एटम तो है स्क्रीन पे, ये जो ए एटम है स्क्रीन के पीछे है, तो वो लाइन जो इस एटम को और ए को, कार्बन एटम को और ए को जोड़ रही है, वो लाइन कुछ ऐसे हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, और यहाँ पे हम सी को ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो आपने देखा स्टूडेंट्स कि यहाँ पे we have to use two type of lines, horizontal line and the vertical line. Horizontal line वाले होते हैं ग्रुप्स वेज पे, और जो ग्रुप वर्टिकल लाइन पे लाई करते हैं वो होते हैं डैश पे।
अब मान लीजिए आपको इस तरह का मॉलिक्यूल गिवन है, तो इस तरह के मॉलिक्यूल में आप सबसे पहले पहचानेंगे कि ये Fischer projection गिवन है, क्योंकि यहाँ पे वर्टिकल लाइन है और हॉरिजॉन्टल लाइंस यहाँ पे गिवन है। ओके, अब पॉइंट इज दैट कि इनका मतलब हम क्या समझेंगे, how to imagine this type of molecule in actuality. तो देखिए इसको हम ऐसे इमेजिन करेंगे, इसको आप कुछ इस तरीके से इमेजिन करेंगे। जो भी ग्रुप्स हॉरिजॉन्टल लाइन पे लाई कर रहे हैं वो एक्चुअली है वेज में, और जो भी ग्रुप्स वर्टिकल लाइन पे लाई कर रहे हैं वो है डैश पे। यानी जितने भी हाइड्रोजन और OH एटम है ये आपकी स्क्रीन से बाहर आपकी ओर आ रहे हैं, आपके फेस की तरफ आ रहे हैं, और ये जो F है और ये जो Cl है ये स्क्रीन के पीछे की तरफ लाई कर रहे हैं। तो इस तरीके से हम Fischer projection को इमेजिन करते हैं जब जब ये आता है। अब डाउट इसमें यही आता है कि हम भूल जाते हैं कि कौन से वाला वेज पे होते हैं और कौन से वाले डैश पे होते हैं। तो हाउ टू रिमेंबर दिस, देखिए इसमें आप, आप क्या कर सकते हैं, ये जो मॉलिक्यूल है इसको एक ह्यूमन बीइंग की तरह ट्रीट कर सकते हैं। Let us assume it is a human being, और ये जो बी और डी ये इसके हाथ हैं। तो आप याद रखें कि हॉरिजॉन्टल जो होता है इसका पहला अल्फ़ाबेट होता है एच, तो H for horizontal and H for hug. तो जब ह्यूमन बीइंग हग करेगा किसी को, किसी को गले लगाएगा, तो उसके हाथ जो हैं यानी बी और डी जो हैं, they will go out of the plane to hug. तो इससे प्रूव हो रहा है, इससे याद रहने का ट्रिक ये बहुत अच्छा है कि अगर हॉरिजॉन्टल लाइन पे जो ग्रुप्स लाई करते हैं इसका मतलब they are out of the plane. Because तो याद कैसे रखोगे, हॉरिजॉन्टल को आप कंपेयर करोगे हैंड से, and hands will go out of the plane. जब भी हम गले मिलते हैं तो हाथ कहाँ जाते हैं, बाहर की तरफ जाते हैं नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में। तो इस वीडियो में आपने जाना कि Fischer projection में हॉरिजॉन्टल लाइन का मतलब क्या होता है, वर्टिकल का मतलब क्या होता है, उसका ट्रिक क्या होता है। अगर हॉरिजॉन्टल वाला आउट ऑफ द प्लेन है तो वर्टिकल वाला must be below the plane. So guys in the next video हम लोग जानेंगे कि जितने भी प्रोजेक्शन हमने पढ़े हैं उनका इंटर कन्वर्जन कैसे किया जाएगा। आई होप आपको इस वीडियो में मज़ा आया होगा। So please do like, share and subscribe, and please comment your feedback as well. Thank you.